हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 10th और क्लास ट्वेल्थ physics का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है निकट दृष्टि दोष। तो निकट दृष्टि दोष क्या होता है, इसका परिभाषा क्या होता है और निकट दृष्टि दोष किस कारण होता है, इसको हम जानेंगे। और उसके बाद हम अंत में देखेंगे कि निकट दृष्टि दोष के निवारण क्या होता है, इसको हम कैसे दूर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम इस सभी टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि बहुत ही आसानी तरीके से आपको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों अपने टॉपिक को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिख दिया है निकट दृष्टि दोष और यहाँ पे हमने परिभाषा लिख दिया है, परंतु परिभाषा की ओर देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको परिभाषा याद हो जाएगा। इसमें यह बताया जाता है कि ऐसा दोष जिसमें निकट की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं। क्या हमने कहा कि ऐसा दोष जिसमें निकट की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं, परंतु जो दूर की वस्तुएं होती हैं वो हमें स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती हैं, तो उस दोष को ही हम निकट दृष्टि दोष कहते हैं। समझ में आया? नहीं समझ में आया तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए हमने कहा कि ऐसा कोई भी दोष, ऐसा दोष जिसमें हमने कहा कि निकट की वस्तुएं, निकट मतलब होता है पास की वस्तुएं, नज़दीक की वस्तुएं हमें क्या होती हैं, दिखाई देती हैं। मतलब जो नज़दीक की वस्तुएं होती हैं वो हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं, परंतु जो पास की, जो क्या होती हैं, जो दूर की वस्तुएं होती हैं वो हमें स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती हैं। तो इस प्रकार के दोष को हम निकट दृष्टि दोष कहेंगे। तो आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। तो डेफिनेशन आप यहीं से बोलेंगे। आप क्या कहेंगे, यदि कोई भी टीचर या कोई भी स्टूडेंट आपसे पूछते हैं तो आप कहेंगे कि ऐसा दोष जिसमें निकट की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं परंतु दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती हैं, तो इस प्रकार के दोष को निकट दृष्टि दोष कहते हैं। और यही बात हमने डेफिनेशन में भी लिखा है। क्या हमने लिखा है कि ऐसा दोष जिसमें निकट की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं परंतु दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती हैं, तो इस प्रकार, तो उस दोष को ही हम क्या कहते हैं, निकट दृष्टि दोष कहते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको डेफिनेशन समझ में आ गया होगा। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम देखेंगे कि निकट दृष्टि दोष के कारण क्या होता है, क्यों ये दोष किसी भी व्यक्ति को होता है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया है निकट दृष्टि दोष का कारण, मतलब निकट दृष्टि दोष के होने का कारण क्या है। तो देखिए इसके मुख्यतः दो कारण होते हैं। इसका मुख्यतः दो कारण होता है। सबसे पहला कारण होता है कि जो नेत्र लेंस होता है उसकी वक्रता त्रिज्या का बढ़ जाना।
जो नेत्र लेंस कहें या अभिनेत्र लेंस कहें, उसकी जो वक्रता त्रिज्या होती है उसका बढ़ जाना, जिसके कारण उसकी फोकस दूरी घट जाती है और ये दोष हो जाता है। तो इसलिए हमने सबसे पहला लिखा है, देखिए इसका कारण में हम लिखा है कि अभिनेत्र लेंस के, अभिनेत्र लेंस की वक्रता त्रिज्या का बढ़ जाना, जो वक्रता त्रिज्या होती है उसका बढ़ जाना, जिसके कारण क्या होती है, उसकी फोकस दूरी क्या होती है, घट जाती है, कम हो जाती है। ये इसका सबसे पहला कारण है। दूसरा यदि हम कारण पे बात करें तो नेत्र लेंस की गोलक का जो व्यास होता है उसका बढ़ जाना, जो नेत्र लेंस का गोलक का जो व्यास होता है वो भी बढ़ जाता है, जिसके कारण हमें क्या होता है, दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती और जिसके कारण हमें क्या हो जाता है, निकट दृष्टि दोष हो जाता है। तो आशा करते हैं कि आप समझ गए होंगे। अगला आता है कि इस दोष का निवारण क्या है। तो निकट दृष्टि दोष के निवारण हेतु, मतलब इस दोष को यदि हमें दूर करना है तो हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। किसका? अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। तो इसलिए हमने लिखा है कि निकट दृष्टि दोष का निवारण, हमने यहाँ पे लिखा है कि इस दोष के निवारण हेतु किसका, तो अवतल लेंस का प्रयोग या उपयोग करते हैं या होता है। तो आशा करते हैं कि आपको निकट दृष्टि दोष का परिभाषा और बहुत ही अच्छे तरीके से ये सभी कारण निवारण आपको समझ में आ गए होंगे। तो मैं यही कहूँगा, यदि आपको समझ में आया है तब जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और दूसरी बात कि आप class 10th में हैं या क्लास ट्वेल्थ में हैं तो आपके लिए एक सजेशन है कि आप प्लेलिस्ट के अनुसार पढ़ाई कीजिए। प्लेलिस्ट का मतलब ये होता है कि आप चैप्टर वाइज सीक्वेंस में एक एक करके वीडियो को पढ़ते हुए आइए। 40-45 मिनट का एक क्लास होता है, उसको ज्वाइन करके उस तरीके से पढ़िए। तो हमारे मेन चैनल है जो है ब्रदर सर, तो उस पर physics और chemistry का class 9th का, class 10th का, क्लास इलेवेंथ, क्लास ट्वेल्थ का पढ़ाई कराया जा रहा है। तो यदि आप भी पढ़ना चाहते हैं तो आप जाइए मेन चैनल ब्रदर सर पर और उस पर class 10th का पढ़ाई कर लीजिए। या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने class 10th का physics और chemistry का लिंक दिया गया है, तो उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो सीधे आपके सभी वीडियो मिल जाएंगे class 10th का physics का, chemistry का। तो वहां से आप एक महीने में पूरे physics पूरी chemistry को आप पढ़ाई कर सकते हैं। तो आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। मैं अंत में यही कहूँगा, यदि कोई भी दिक्कत आती है या आपको डायरेक्ट हमसे बात करना है तुरंत, तो आपके पास दो माध्यम है, एक है टेलीग्राम, एक है इंस्टाग्राम। तो इन दोनों पर मैसेज करके आप हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। तो आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।